हेलो दोस्तों, how are you? क्या हाल चाल है आपके? सर लाजवाब, first class. So first of all very happy new year to everyone. और मैं उम्मीद करता हूं कि ये नया साल आपके लिए बहुत ज़्यादा खुशियां लेकर आए, क्योंकि आप जानते हैं कि इस बार हमारे boards exam हैं और हमारे दिल की धक धक थोड़ी सी बढ़ने लग गई है, क्योंकि न्यू ईयर के गिफ्ट के नाम पर cbse ने हमेशा की तरह आपके सामने आपकी डेट शीट रख दी है। और जैसा कि हम जानते हैं, Economics का हमारा पेपर ट्वेल्थ क्लास के लिए सेवनटीन्थ मार्च को है, उससे पहले इलेवेंथ को हमारा मैथ्स का एग्जाम है। तो अपनी रिवीजन करने के लिए ड्यूरिंग the exam हमारे पास काफी अच्छा खासा सफिशिएंट टाइम अवेलेबल है। Okay, but the thing is के सर अभी तो जनवरी है ऑब्वियसली, और रिवीजन की टाइम तो जब आएगा मार्च में तब करेंगे। अभी अगर हमारे प्रिपरेशन थोड़ी हल्की रह गई है या हमें अभी कुछ नए सिरे से प्लान करना चाहिए, तो उसके लिए हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हमने सिक्स मार्क क्वेश्चंस को सिक्स मार्क्स के क्वेश्चंस को किस तरीके से अटेम्प्ट करना चाहिए उसकी एक वीडियो बनाई थी, उम्मीद करता हूं आप लोगों ने देखी। आज की इस वीडियो में हम दोस्तों ये जानने वाले हैं कि इस लास्ट लास्ट टाइम में, इस लास्ट आपके डिवीजन ऑफ पीरियड में हम किस तरीके से अपनी Economics को और बेहतर और अच्छा बना सकते हैं। अगर आपने प्रिपरेशन अभी तक नहीं करी है, अच्छी तरीके से आपकी प्रिपरेशन नहीं हो पाई है, तो ये टेक्निक ऑब्वियसली आपको फॉलो करनी चाहिए। और साथ ही अगर आप अपनी रिवीजन को बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करना चाहते हैं तो भी आप इस पैटर्न को फॉलो कर सकते हैं। ये पैटर्न क्या है, आइए समझते हैं। दोस्तों देखो, हमारा सिलेबस दो पार्ट में डिवाइड है, हम जानते हैं। एक आपका माइक्रो Economics है और एक हमारा ऑब्वियसली इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट है। cbse सिलेबस के हिसाब से हम बात कर रहे हैं। पहले मैं चर्चा करूंगा मैक्रो Economics की। वेटेज दोनों की इक्वल इक्वल है। मैक्रो Economics कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन इसमें थोड़ा ज्यादा है। इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की अगर हम बात करें वहां पे थ्योरी का मसला ज्यादा आने वाला है, राइट। ओके, मैक्रो Economics में अगर मैं देखूं तो मेरे पांच मेजर चैप्टर हैं। नेशनल इनकम, आपका money banking, determination of economic equilibrium, government budget और बैलेंस ऑफ पेमेंट। ओके, मैं चाहता हूं आप अपना मैक्रो Economics का जो सिलेबस है दो ग्रुप्स में डिवाइड कर लीजिए, राइट, दो ग्रुप्स में डिवाइड कर लीजिए। तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं, नेशनल इनकम इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम, ये वाला ग्रुप बनाइएगा और एक ये वाला ग्रुप बनाइएगा, government budget, money banking, balance of payment. आप काफी हद तक समझ गए होंगे कि सर आपने उन चैप्टर्स को अलग करा है जो न्यूमेरिकल कंटेंट और एप्लीकेशन बेस ज्यादा है, और जो थ्योरेटिकल है आपने उसका एक ग्रुप अलग बनाया। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जजमेंट आपकी ये है। जहां तक मैं नेशनल इनकम और इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम चैप्टर की बात करता हूं दोस्तों, इन दोनों चैप्टर पर कॉम्प्रोमाइज करने की बात अगर आए तो जीरो कॉम्प्रोमाइज है। ये दोनों चैप्टर आपको बहुत अच्छे तरीके से प्रॉपरली आने चाहिए, इनमें किसी भी प्रकार का कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं बनता। हालांकि कॉम्प्रोमाइज तो पूरे सिलेबस पे नहीं बनता, क्योंकि अभी भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, आप अच्छे तरीके से अपना सिलेबस कवर कर सकते हो। ये कवर ये कवरेज हमें कैसे कैसे करनी है दोस्तों। अगर मैं नेशनल इनकम की बात करूं, नेशनल इनकम में से सिक्स मार्क न्यूमेरिकल्स अक्सर आ जाते हैं, उसको लेकर हमने लास्ट क्लास में भी, लास्ट वीडियो में भी काफी डिस्कशन करी थी। ओके, नेशनल इनकम में अपना ये रूटीन बनाइए, ये अपना रूल बनाइए कि अभी भी एटलीस्ट मुझे twenty questions per method, right, twenty questions per method practice करने हैं प्रॉपरली। तो मोटा मोटा देखा जाए, मेन मेन देखा जाए तो income method, expenditure method, production method, तीन मेथड हो गए। साठ से सत्तर क्वेश्चन की एक हार्ड कोर प्रैक्टिस आपकी दोस्तों होनी चाहिए अभी भी। और आप जब उस समय हर मेथड को अप्लाई कर रहे हैं, हर कुछ मेथड का क्वेश्चन कर रहे हैं, आप क्वेश्चन सही करते जा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, इसका मतलब आपकी प्रिपरेशन ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन गलत हो रहा है तो उस क्वेश्चन में जिस पॉइंट पर आपकी गलती हुई है उसका नोट जरूर बनाइए, उसका नोट आपको जरूर बनाना है। ओके, प्लस बात आती है नेशनल इनकम की थ्योरी की, तो थ्योरी में दोस्तों परेशान होने वाली इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें आप इंक्लूजन एक्सक्लूजन, किसमें को जोड़ा जाता है किसको नहीं जोड़ा जाता, ये जरूर करिएगा। साथ ही नॉमिनल जी डी पी और रियल जी डी पी का जो थ्योरेटिकल कंटेंट है वो आपको आना चाहिए, <coughs> उस पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज ना करें। ओके, रही बात इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम की, देखो ये पूरी सीरीज बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया है, ठीक है, लेकिन आपको ऑब्वियसली पढ़ना पूरा का पूरा है, लेकिन आप इसको पढ़ेंगे कैसे, आप इसको कवर कैसे करेंगे दोस्तों? डायग्राम प्लस राइटिंग। जब आप इस पर्टिकुलर चैप्टर को रिवाइज कर रहे होंगे, यानी कि इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम, जरूर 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 थ्योरेटिकली ओरली मत पढ़िएगा। जब भी आप इस पर्टिकुलर यूनिट की रिवीजन करें, <clears throat> आज मुझे डेफिशिएंट डिमांड पढ़ना है, ये रहा डेफिशिएंट डिमांड, ओके पढ़ लिया, आ गया, ठीक है। अरे भाई दस मिनट और देकर, सिर्फ दस मिनट और देकर, ज्यादा नहीं, उसको प्रॉपरली लिखिए, अपनी प्रेजेंटेशन को, डायग्राम को स्ट्रांग बनाइए। इस चैप्टर में सिर्फ पढ़कर मत जाना।
इस चैप्टर में न्यूमेरिकल भी हैं, न्यूमेरिकल्स तो ऑब्वियसली वो तो वर्बली हो ही नहीं सकते, उनको तो करके ही देखना है। लेकिन जो बाकी टॉपिक हैं, एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई की अप्रोच है, कंजम्पशन फंक्शन में उसका बिहेवियर है, जहां मैं इन्वेस्टमेंट सेविंग की बात कर रहा हूं, जहां पर मैं बात कर रहा हूं आपके यस ऑब्वियसली जहां पे इक्विलिब्रियम अटेन नहीं होता तो अटेन कैसे होगा, डेफिशिएंट डिमांड एक्सेस डिमांड, कोई भी टॉपिक जब आप रिवाइज करोगे उसको लिखकर प्रैक्टिस करिएगा, उस पर कोई भी किसी भी प्रकार का कॉम्प्रोमाइज मत करिएगा। ये दो चैप्टर दोस्तों अगर आपको अच्छे तरीके से आते हैं, ये समझ लीजिए आपके नब्बे परसेंट मार्क्स कंफर्म है। सर ये क्या बात हुई, दो चैप्टर दो चैप्टर पढ़कर आप कैसे कह दोगे नब्बे से ऊपर? अरे भाई प्रैक्टिकल आपने अच्छा करा होगा, प्रोजेक्ट वगैरह अच्छा बनाया होगा। ये दो चैप्टर ऐसे हैं जो कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन में जहां पर गलती होने के चांस हैं, और ये दो चैप्टर अगर आपको अच्छे तरीके से आते हैं तो कॉन्फिडेंस एक अलग लेवल पे जाएगा, उसका हेल्प मिलेगा आपको बाकी कंटेंट को कवर करने में। समझिए इस बात को, जो चीज कंसेप्ट वाली है वो चीज मुझे समझ आ जाए तो बाकी चीजों में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होने वाली। तो इन दो टॉपिक्स पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज मत करिएगा। सिक्सटी सेवेंटी न्यूमेरिकल्स, <clears throat> उसके अलावा इस वाले चैप्टर में जो भी हम रिवीजन करेंगे लिख कर करेंगे, याद रखिएगा, इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज मत कीजिएगा। जब मैं इन टॉपिक्स की बात करता हूं, government budget, money banking, B O P, एक बड़ा सिंपल सा तरीका आपको बताता हूं, बड़ा सिंपल सा तरीका आपको बताता हूं। गवर्नमेंट बजट से लगभग दस क्वेश्चंस अलग अलग हेडिंग से रैंडमली उठा लो, रैंडमली उठा लो अलग अलग टॉपिक से। मनी बैंकिंग से लगभग six questions, balance of payment में आपका जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाले क्वेश्चंस हैं वो, और बी ओ पी के अंदर एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कॉमा लगा रहा हूं मैं, अकाउंट वाला सेक्शन, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लगभग चार क्वेश्चन और अकाउंट वाला सेक्शन तो एक ही क्वेश्चन में कवर हो जाता है। राइटिंग, वंस अगेन राइटिंग, अपने समरी नोट्स में गवर्नमेंट बजट के कोई भी दस क्वेश्चन लिख डालो रैंडमली उठाकर। देखो सिलेबस तो कवर करना ही है, उसमें कॉम्प्रोमाइज नहीं है, लेकिन जो भी रेफरेंस बुक आप ले रहे हैं, जिससे भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, रैंडमली वहां से अलग अलग तरह के दस क्वेश्चन उठाइएगा, अपनी समरी बुक में लिख लीजिएगा। लिखना है प्रॉपरली, पॉइंट वाइज, अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ। चाहे तो मुझे भेजना फोटो खींच के, सर हमने ऐसे नोट्स बनाए हैं। आप देखोगे same same technique, same technique money banking में, सेम आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाले क्वेश्चंस में जब डायग्राम बनता है बैलेंस ऑफ पेमेंट में फॉरेन एक्सचेंज रेट का, अपने समरी बुक में लिख लीजिएगा। मैं बिल्कुल गारंटी के साथ बोलता हूं, अगर इतना काम कर लोगे ना जो मैंने बोला, क्या कितना हो गया, लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी टू क्वेश्चंस हो गए, लगभग बीस पच्चीस पेज कुल मिलाकर देखा जाए, क्या नहीं लिख सकते क्या? अरे सर तीन चार दिन का काम है मुश्किल से, अगर हम एक दो घंटे भी <coughs> कंटेंट को देखें, डिवाइड करें, पढ़ें और फिर लिखें। मुश्किल से तीन चार दिन का काम है। तीन चार दिन के अंदर आपका ये वाला सिलेबस हंड्रेड परसेंट कवर हो जाएगा। क्वेश्चन आया एग्जाम में, गलती नहीं होगी, गारंटी से बोलता हूं। सिर्फ ये वाला कंटेंट अच्छे तरीके से याद कर लेना। क्यों? रैंडमली उठाकर जब हम क्वेश्चंस करते हैं, देखो रटना नहीं है, समझना है, लिखना है। रैंडमली उठाकर हम क्वेश्चन कर रहे हैं, हमें उस पर्टिकुलर चैप्टर में जो कंटेंट है उसकी नॉलेज हो जाती है, उसके डेप्थ में हम चले जाते हैं, स्पेशली जब हम इन राइटिंग क्वेश्चन कर रहे हैं। उससे हमें मदद मिलती है कि अगर क्वेश्चन टेढ़ा मेढ़ा भी आ जाए तो हम उसके साथ कॉप अप कर लेंगे, उसको आसानी से कवर कर लेंगे। तो दोस्तों इस चीज पर कॉम्प्रोमाइज मत करिएगा। सिंपल टेक्निक मैंने आपको बिल्कुल मैक्रो इकोनॉमिक्स में आपको बता दी। देखो जो चीज आप अप्लाई कर रहे हो, जैसे आप चल रहे हो वैसे करो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको उससे रिजल्ट मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है। ये जस्ट एक इंप्रोवाइजेशन का तरीका है जो आपकी प्रिपरेशन कंटेंट को और बेहतर बनाएगा, राइट। ये हुई सर माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात। अगर हम इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में आए सर, ये थ्योरी है, थोड़ा परेशान करता है। देखो मैं समझता हूं समझता हूं कंटेंट को डिवाइड करो तीन पार्ट में। इंडिया नाइनटीन फोर्टी सेवन जो पहला चैप्टर है, उसके बाद एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, ट्रेड, ये वाले टॉपिक आते हैं, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमिक रिफॉर्म और उसके बाद इकोनॉमिक इश्यूज हमारे, ओके। देखो इस चैप्टर पे हम किसी भी प्रकार का कोई भी कॉम्प्रोमाइज कर सकते नहीं, कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको टोटल करना है। एल पी जी वाला चैप्टर पूरा करना है कैसे भी करके अपनी तरफ से। ऑब्वियसली नोट्स तो बनाना ही है, ऑब्वियसली नोट्स तो बनाना ही है, ठीक है, क्लियर। अब इन दो का क्या करें, ये वाला आपका रिफॉर्म से पहले वाला चैप्टर जो है और इकोनॉमिक इश्यूज, मैं स्पेसिफिक टॉपिक भी आपको बता देता हूं, ठीक है। जब मैं बात करूंगा नाइनटीन फोर्टी सेवन की, तो इस टाइम पे एक तो जो फीचर्स है और जो डेमोग्राफिक प्रोफाइल है उस टाइम पर जो थी, मतलब है नहीं थी नाइनटीन फोर्टी सेवन में, उसको अच्छे तरीके से एनालाइज कर लेना, उसको अच्छे तरीके से आपको आना चाहिए। तो ये पहला चैप्टर तो पढ़ना पड़ेगा, और पहले चैप्टर को एक बारी में याद ना करने की बजाय बीच बीच में उठाकर दो तीन बारी पढ़ लेना, बात बन जाएगी। प्रेशर ही मत लेना पहले चैप्टर का, सिंपल सा है, एक दो बारी पढ़ोगे याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, क्लियर। उसके बाद एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और ट्रेड, ठीक है, तीन पेज अपनी कॉपी समरी नोट्स जो है उसमें तीन पेज खोलना, एक के ऊपर लिखना एग्रीकल्चर, एक के ऊपर लिखना इंडस्ट्री, एक के ऊपर लिखना ट्रेड, एक दो तीन, तीन पेज हो जाएंगे। रोज या जैसे भी आप टाइम डिवाइड कर रहे हो, आज एग्रीकल्चर पढ़ा मैंने, एग्रीकल्चर देखा जाए तो कुछ इतना इंपॉर्टेंट मतलब उसमें दिक्कत वाली बात नहीं, एग्रीकल्चर हम आसानी से समझ जाएंगे, बशर्त जो भी आप पढ़ो। आपने पढ़े एग्रीकल्चर के फीचर्स, राइट, मतलब आपका बिफोर नाइनटीन नाइंटी वन agriculture के क्या फीचर्स थे, हेडिंग डाल के फीचर्स हर एक को पॉइंट वाइज नोट कर लेना, उसकी हेडिंग, खाली हेडिंग, that's it, और कुछ नहीं। फिर आप एग्रीकल्चर को इंप्रूव करने के लिए ग्रीन रेवोल्यूशन में क्या क्या हुआ वो पढ़ लिया, उसकी सिर्फ हेडिंग्स नोट डाउन कर ली।
अगली हेडिंग उठाई, क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या हो सकता है, पढ़ लिया, उसकी खाली हेडिंग्स लिख दी, that's it. Sir यहां से पढ़ा और यहां खाली हेडिंग्स लिख ली, बात बन जाएगी क्या, चल जाएगा क्या? अब बताता हूं कैसे चलेगा काम। आपने पहली बार पढ़ा, हेडिंग लिख ली, आज रिवीजन करने बैठे हो, पहले रिवीजन की कॉपी खोलो और उसमें देखो मैंने फीचर्स ऑफ एग्रीकल्चर के क्या क्या पॉइंट्स लिखे हुए हैं। हेडिंग्स पढ़ी, इस हेडिंग्स में ये था क्या, दूसरी हेडिंग पढ़ी, इस हेडिंग में ये था क्या, तीसरी हेडिंग मुझे याद नहीं आ रही, कोई बात नहीं। हेडिंग्स को अपना सोचने समझने के बाद कि इसमें थोड़ा क्या था क्या था करने के बाद अब जाओ बुक पे, आप देखोगे दो तीन बारी, सिर्फ दो तीन बारी पढ़ने से आपको हेडिंग्स कंफर्मली याद हो गई हैं, उसके अंदर कंटेंट क्या है वो भी याद हो गया है। और यही इमीडिएट टेक्निक आप इंडस्ट्री और ट्रेड वाले टॉपिक में कर सकते हो। इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का कंटेंट दोस्तों थ्योरेटिकल है, थोड़ी बहुत दिक्कत आएगी ही आएगी, लेकिन मुझे मालूम है अगर इस तरीके से आप करोगे आसानी से कंटेंट याद हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। उसके बाद आता है इकोनॉमिक इश्यूज। इसमें सर लंबी चौड़ी लिस्ट है, इसको कैसे याद करेंगे, ये बड़ा दिक्कत वाला पॉइंट है। Unemployment, rural development, human capital formation, poverty, infrastructure. देखो इसके लिए मैं अपनी मेन क्लासेस में भी आपको बार बार बोलता हूं, यहां पर वंस अगेन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है आपकी, आपके हैंड रिटन नोट्स आपको खुद बनाने पड़ेंगे। यहां पर तो इस वाले चैप्टर में तो आप अपने समरी नोट्स को जितना सजा सकते हो सजाओ, हेडिंग, हेडिंग के अंदर इंपॉर्टेंट वर्ड्स, इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस, उनको करना पड़ेगा। मैं कह रहा हूं इन दोनों कंटेंट में, मैक्रो इकोनॉमिक्स में और उसके बाद आपका इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, यहां पर आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन ये इतने पहाड़ वाला काम नहीं है। इसमें सेम मैं आपसे बोल रहा हूं कि हैंड रिटन नोट्स आपको अपने स्ट्रांग बनाने हैं, वो जितने स्ट्रांग होंगे उतना बेहतर रहेगा। समझ आ गई बात, clear? Okay, that's the story for macro economics and आपका Indian economic development for the twelfth class. दोस्तों अप्लाई करिए, इसमें अगर कोई भी दिक्कत परेशानी आपको आती है कंटेंट को समझने में, कवर करने में, प्लीज आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। अगर कोई भी इशू होता है तो हम उसको रिजॉल्व करेंगे, ठीक है। बाकी हैप्पी स्टडीज, और सारे सब्जेक्ट्स को प्रॉपरली टाइम टेबल से कवर करिए, सफिशिएंट टाइम है, आप लोगों की डेट शीट भी प्रॉपर गैप के साथ बनी है, आपको रिवीजन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। Wish you all the best once again. ये नया साल है, नया साल नई खुशियां, नए मार्क्स, ज्यादा मार्क्स आपके लिए लेकर आया है, बस अब जाकर आपको उन्हें बटोरना है। ओके, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, प्लीज टेक केयर।